Hello guys, welcome to Institute of Future Education YouTube channel. My name is Abhishek Thakur और आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं आर्टिलरी सेंटर नासिक में होने वाली रिलेशन भर्ती के बारे में। तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा ताकि आपको इस भर्ती के बारे में सारी जानकारी मिल सके। और अगर आप पहली बार इस चैनल से जुड़ रहे हैं तो चैनल को भी Plz Subscribe करें ताकि इस तरह की अपडेट्स की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो आर्टिलरी सेंटर नासिक में ये भर्ती होने वाली है मई दो हज़ार उन्नीस में। तो मई दो हज़ार उन्नीस में ये भर्ती होगी और इसमें बात करूं कि भर्ती कब से शुरू हो रही है, तो भर्ती शुरू हो रही है बीस मई दो हज़ार उन्नीस से। और बीस मई दो हज़ार उन्नीस से जो स्पोर्ट्स कैंडिडेट हैं उनके ट्रायल जो हैं वो लिए जाएंगे। तो स्पोर्ट्समैन की अगर भर्ती की बात करूं तो बीस और इक्कीस मई दो हज़ार उन्नीस को होगी स्पोर्ट्समैन की भर्ती और तेईस मई से लेके पच्चीस मई दो हज़ार उन्नीस के बीच में होगी सोल्जर जी डी के लिए और सोल्जर ट्रेडमैन कैटेगरी के लिए भर्ती। अब इसका अगर फुल शेड्यूल देखें तो फुल शेड्यूल की अगर बात करें तो फुल शेड्यूल में बताया गया है कि बीस मई दो हज़ार उन्नीस और इक्कीस मई दो हज़ार उन्नीस को होगी सोल्जर जी डी कैटेगरी के लिए भर्ती और इसमें जो आउटस्टैंडिंग स्पोर्ट्समैन हैं उनके ट्रायल लिए जाएंगे। तो बीस और इक्कीस मई को जो स्पोर्ट्समैन के ट्रायल हैं वो लिए जाएंगे। तेईस मई दो हज़ार उन्नीस को यानी कि थर्सडे वीरवार को सोल्जर जी डी की भर्ती होगी, जिसमें टेंथ क्लास आप पास होने चाहिए और उस दिन भर्ती होगी कर्नाटका, केरला, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, तमिलनाडु, दिल्ली, चंडीगढ़, हिमाचल प्रदेश, गुजरात, U P, Chhattisgarh, Punjab, Haryana and Union Territory of India. तो तेईस मई को होगी ये भर्ती। और चौबीस मई दो हज़ार उन्नीस शुक्रवार को होगी सोल्जर जी डी के लिए ही और इस दिन मध्य प्रदेश, राजस्थान, जम्मू एंड कश्मीर, उत्तराखंड, महाराष्ट्र, असम, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मेघालय, मिजोरम, त्रिपुरा, मणिपुर, नेपाल, झारखंड, गोवा, सिक्किम, बिहार, उड़ीसा एंड वेस्ट बंगाल के जो कैंडिडेट हैं, जो इन स्टेट्स के रिलेशन कैंडिडेट हैं, वो पार्ट ले सकते हैं सोल्जर जी डी के लिए चौबीस मई दो हज़ार उन्नीस को। और पच्चीस मई दो हज़ार उन्नीस को शनिवार को होगी भर्ती सोल्जर ट्रेडमैन के लिए, जो कि टेंथ क्लास के बेस पे और एट्थ क्लास के बेस पे सोल्जर ट्रेडमैन के लिए भर्ती कंडक्ट की जाएगी और इनमें प्रायोरिटी दी जाएगी ऑल स्टेट और यूनियन टेरिटरी ऑफ इंडिया के कैंडिडेट को। तो जितने भी रिलेशन कैंडिडेट्स हैं ऑल स्टेट और यूनियन टेरिटरी ऑफ इंडिया के, उनको प्रायोरिटी दी जाएगी। और ये भर्ती होगी पच्चीस मई दो हज़ार उन्नीस को। और इसी दिन होगी सोल्जर जी डी की, जो कि टेंथ क्लास पास होने चाहिए और इसके लिए outstanding sportsman of all state की भर्ती होगी। और इसी दिन जो balance priority candidate of all state अगर कोई बचा होगा तो उसकी भर्ती कंडक्ट की जाएगी।
एक बात इसमें और बता दूं आपको, जो स्पोर्ट्समैन के लिए होगी वो ओपन कैटेगरी भर्ती होगी और बाकी ट्रेड्स के लिए सिर्फ जो रिलेशन कैंडिडेट होंगे उनकी ही भर्ती कंडक्ट की जाएगी। ओपन सिर्फ स्पोर्ट्समैन के लिए होगी और बाकी सिर्फ रिलेशन कैंडिडेट के लिए ही कंडक्ट की जाएगी ये भर्ती। तो ये था शेड्यूल arty center Nashik की रिलेशन भर्ती का। I hope आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल चुकी होगी। फिर भी अगर आपके कोई डाउट्स हैं तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करें और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब करें ताकि इस तरह की videos की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। So thank you guys for watching this video. मिलते हैं इसी तरह की नेक्स्ट videos में।